Hello traders, welcome to my channel. My name is Abhay Patil, back with the new understanding market behavior video, जहाँ पे आज हम पूरा मार्केट का डिटेल में व्यू समझते हैं और कल क्या होने वाला है ये भी समझते हैं। तो आज का मार्केट समझते हैं। पहला ट्रेड हमने जो इनिशिएट किया था वो एक बज के तेरह मिनट के आसपास किया था। लॉजिक समझा था। देखो मार्केट में हमें दो ट्रेड हम हमेशा प्लान करते हैं, या मेरी ट्रेडिंग स्टाइल आपको बता दूं या मार्केट कैसे वर्क करता है ये एक चीज़ बता दूं। तो देखो मान लेते हैं कोई लेवल है और इस लेवल पे समझो ये ट्रेंड लाइन है और यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन है, ठीक है। अब मान लेते हैं यहाँ से मार्केट एक बहुत बड़ा ब्रेकआउट देने के चांसेस है, सेलिंग काफ़ी वीक होते आ रही है और ये बहुत बड़ी शॉर्ट कवरिंग देने के चांसेस है, कॉल शॉर्ट मार्केट में बहुत ज़्यादा है, ओके, ये समझ सकते हैं। और हम लॉन्ग प्लान करते हैं, बट एक लॉन्ग ट्रेड लेने के बाद हमें क्या समझता है कि यहाँ से मार्केट रिवर्सल भी देने के चांसेस है, because market जिस तरीके से ये ब्रेकआउट देके रैली करना चाहिए था उस तरीके से मार्केट जा रहा नहीं है। हम क्या करते हैं, इस ट्रेड को यहीं कहीं पे जो हमारा टारगेट वन या टारगेट टू या टारगेट थ्री जहाँ पर भी जाते हैं उसके आसपास क्लोज करके इसको रिवर्सल के लिए ट्रेड करते हैं और फिर वो हमारा एक मेजर ट्रेड बन जाता है जो एक्सपायरीज पे जीरो हीरो बन जाता है, ठीक है। अब अगर आपने यहाँ पे रील भी देखी होगी आज की, तो वहाँ पर भी देखो मैंने कैसे किया और ट्रेड कैसे प्लान किया। पहली चीज़ यहाँ पे मैंने आपको एक्सप्लेनेशन दिया कि मार्केट यहाँ से टॉप से वीक सेलिंग देते हुए आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, बहुत बड़ी शॉर्ट कवरिंग मार्केट में हो सकती है, उस हिसाब से हम ट्रेड प्लान करते हैं, ठीक है। अब हमने जब ट्रेड प्लान किया, हमने यहाँ पे लॉन्ग ट्रेड प्लान किया और उसके बाद यहाँ पे एक्सप्लेन किया कि क्या लॉजिक हो सकता है और ट्रेड एकदम दो रुपये का स्टॉप लॉस के साथ चला गया और मार्केट हमें टारगेट जो टू और थ्री है I guess यहाँ तक, राइट। तो हमें यहाँ का जो टारगेट है टू, टारगेट वन था बेसिकली, टारगेट वन के आसपास हमें देकर ट्वेंटी पॉइंट्स के आसपास हमें प्रॉफिट दे गया। सो ट्वेंटी पॉइंट्स का प्रॉफिट देने के बाद यहाँ पे आप चार्ट पे देख सकते हो हमने क्या चीज़ ऑब्जर्व की कि मार्केट यहाँ पे एक डब्ल्यू पैटर्न बना रहा है, ठीक है। एक डब्ल्यू पैटर्न बना के इसका नेकलाइन ब्रेकआउट होने के बाद ये वीक हो चुका है। नेकलाइन ब्रेकआउट होने के बाद ये सस्टेन कर रहा है। देखो ये नेकलाइन है, राइट। यहाँ पे ब्रेकआउट के बाद देखो ऑब्जर्व करो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ मिनट तक ये ब्रेकआउट पे सस्टेन करके नीचे क्लोजिंग दे गया। वहाँ पे मुझे समझ गया ये बहुत बड़ा रिवर्सल प्लान कर रहा है। और आज का मार्केट जो है पंद्रह मिनट, अब ये जो लेवल है ना, अब मैं इसको अगर फिफ्टीन मिनट्स पर लेकर जाऊँ तो आपको दिखेगा पंद्रह मिनट का यहाँ पर ट्रैप बन रहा है, ठीक है। पंद्रह मिनट का ट्रैप बन रहा है, कैसे बन रहा है अब ध्यान से देखना। मैं यहाँ पे ट्रेंड लाइन ड्रॉ करता हूँ, अब यहाँ पर आप देख सकते हो ये एक लेवल ड्रॉ करता हूँ। Now if you observe ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट फिफ्टीन मिनट पे ये ट्रेंड लाइन, ठीक है, ये ट्रेंड लाइन मार्केट ने पंद्रह मिनट पे ब्रेकआउट देके क्लोजिंग दिया था। सो, यहाँ पे पूरी दुनिया के रिटेलर्स एक ब्रेकआउट पे लॉन्ग पोजीशन लगा कर बैठे थे और हमने भी वही किया था ये सोच के कि यहाँ पे शॉर्ट कवरिंग हो सकती है और वीक सेलिंग है, शॉर्ट कवरिंग होकर मार्केट 600 पार कर सकता है। मार्केट उस टाइम बुलिश दिख रहा था, ठीक है। लेकिन जैसे ही गेम पूरा ऑब्जर्वेशन का होता है, जैसे ही हमने देखा कि यहाँ पर वीकनेस हो रहा है, आठ मिनट से ज़्यादा सस्टेन कर चुका है, मार्केट का बिहेवियर समझा, अगले ही मिनट यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ की और एक रिवर्सल ट्रेड प्लान किया क्रैश के लिए। और यहाँ पे एक ही चीज़ कही थी कि यहाँ का मार्केट जो है, अब शॉर्ट में भी जाकर देखना वर्डिंग, यहाँ का जो मार्केट है अब क्रैश हो सकता है। और हमने डेढ़ रुपये का स्टॉप लॉस, सिक्सटी की एंट्री थी, सिक्सटी वन पॉइंट नाइन, दो रुपये का स्टॉप लॉस के साथ ये ट्रेड लिया। और अब कुछ टाइम बाद अगर आप देखोगे ये ट्रेड जो है टारगेट हमारा बेसिकली क्रैश कर गया, यहाँ से टारगेट हिट किया फाइव वन एट। और क्योंकि फाइव हंड्रेड पे इतनी बड़ी you know positions थी पुट सेलर्स की, इतनी बड़ी पोजीशन थी कि मार्केट बाद में फाइव हंड्रेड भी तोड़ के फोर फिफ्टी, फोर सिक्सटी फाइव का डे लो लगाया। अब अगर आप मैं मेरी लाइफ बंद हो चुकी थी इस ट्रेड, ये ट्रेड खत्म होते सी दो बजे के आसपास पावर कट की वजह से, लेकिन अगर मैं यहाँ पर लाइव होता भी तो मैं ये वाला क्रैश भी पकड़ लेता। कैसे? अब देखो मेरा ट्रेड वो कहाँ पे इनिशिएट होता, मेरा ट्रेड इनिशिएट होता यहाँ पे। मैं देखता कि 256 पे ब्रेकआउट दिए, 257, 258, हम 3 पीएम के पास यूजुअली वेट करते हैं। हम देखते हैं 250 जो कैंडल्स है, अगर आप ऑब्जर्व करोगे तो यहाँ पर देखना कि 259 और 3 पीएम, ठीक है, 3 पीएम एक पहले ही मार्केट ब्रेकआउट दे चुका है तीन बजे के पहले, जो कि फेक ब्रेकआउट हो चुका है। यहाँ पर मैं एक सिंपली स्विंग पे रेजिस्टेंस एक लेवल ड्रॉ करता जो कि एंट्री लेवल होती, यहाँ पे मेरा स्टॉप लॉस होता, ये मेरा एसएल होता और फिर टारगेट ट्रेल करते करते मैं ये ट्रेड कैप्चर करता। बिकॉज यहाँ पे मार्केट ने क्या किया, चैनल में चलता गया, चैनल में चलता गया, ब्रेकआउट दिया, नो डाउट आप लॉन्ग करते, यहाँ पे कई लोग लॉन्ग करते, ठीक है, राइट भी हो सकता है कई बार। तो हम ऐसे टाइम पे कभी कभी क्या करते हैं, टाइमिंग देखते हैं। अब यूजुअली थ्री पी एम के पहले तो लॉन्ग नहीं लेते, बट इन केस ये ट्रेड होता दो बजे डेढ़ बजे के आसपास, तो यहाँ पे हम एक लॉन्ग ट्रेड लेते हैं बहुत बड़ा। अब हम देखते कि यार मार्केट यहाँ पे दो तीन मिनट तक हमारे ट्रेड में जा रहा है, प्रॉफिट दे रहा है, एक छोटी सी लाइन यहाँ पे ड्रॉ करते और हम वेट करते इसको क्रॉस होने का और स्टॉप लॉस ट्रेल करते, ठीक है। अब दिख रहा है कि मार्केट इस छोटी सी लाइन से बहुत बड़ा रिजेक्शन ले रहा है, हम यहाँ पे कॉस्ट टू कॉस्ट निकल जाते और तुरंत समझ जाते हम यहाँ पे ट्रैप हो चुके हैं और अब हमें यहाँ पे एक रिवर्सल ट्रेड प्लान करना चाहिए। इससे क्या होता है, पहले ट्रेड कॉस्ट टू कॉस्ट कट गया, दूसरा ट्रेड में हम चालीस पॉइंट से ज़्यादा कैप्चर कर गए। तो ऐसे आपको ट्रेडिंग करनी होती है, ऐसे आप मोमेंटम पकड़ सकते हो। देखो आज के सारे इस वे से आप ये मोमेंटम पकड़ लेते, ये मोमेंटम पकड़ लेते, ये टॉप वाला मोमेंटम पकड़ लेते और उसके पहले तो मार्केट जो है थोड़ा साइडवेज ही हो गया था और एक स्मॉल ब्रेकडाउन और एक वॉलेटाइल हुआ था। सो आज के जो बेस्ट मोमेंटम था, हमारी जो एंट्री थी, अब ये होल्डिंग पे डिपेंड करता है। अब अगर आप ये ट्रेड भी पूरा टाइम होल्ड करते, कॉल सेलर हो, तो आपको ये ट्रेड भी मिल जाता, बट आप एक्सपायर ये इस टाइम पे थीटा डी के अलग से होता है। तो इट्स ऑल अबाउट आप कितना होल्ड करते हो। इसको एक बार एंट्री होती है, अलग अलग टाइम फ्रेम पे जाके पाँच मिनट पंद्रह मिनट पे जाके आप एनालाइज करते हो कि क्या मुझे बिगर टाइम फ्रेम पे ये ट्रेड और गिर सकता है, उस हिसाब से आप वन मिनट पे इस ट्रेड को मैनेज कर सकते हो, या फिर आप यहाँ पे एंट्री, यहाँ पे एग्जिट, फिर वापस एंट्री एग्जिट, ऐसा प्लान कर सकते हो। It's all up to you, your mindset. अब कल का मार्केट एक बार देख लेते हैं कि कल का मार्केट कहाँ पे जा सकता है। अब यहाँ पे बहुत अच्छा सा एक ब्रेकडाउन हुआ है, लेकिन 18,456 एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। बट मेरे लिए सबसे क्रूशियल जो है ना ये ट्रेंड लाइन है। ये trend line is the game changing trend line, ठीक है। मुझे लगता है कि मार्केट जो है इस ट्रेंड लाइन तक आराम से गिर सकता है, ठीक है। अगर हम ये सारे लेवल्स, ये सारे मेजर लेवल्स है, अब अगर आप देखोगे तो ये एक IBZ zone है जो ये ट्रेंड लाइन है। मार्केट क्या करेगा, सिंपली ऊपर गया सपोर्ट, ऊपर गया, अब लोअर लो बना के नीचे आ रहा है, बट यहाँ से again we can see a new high. I am thinking कि मार्केट इस ट्रेंड लाइन से बाइंग की तरफ जाएगा, वहाँ तब तक हम पुट की तरफ ही प्लान करते हैं टिल 18,400। सो ये हमारा प्लान रहेगा, ठीक है। सो देखते हैं अभी जो क्रैश आया इसके बाद छोटा सा पुल बैक फ्राइडे को थोड़ा साइडवेज होता है और वापस एक पुल बैक के बाद हम मे बी हमें एक वापस पुट ट्रेड नीचे की तरफ मिले, ये प्लान हो सकता है। बट अग्रेसिव बायस इस ट्रेंड लाइन पे आपको एक्टिवेट होना है। निफ्टी बैंक की बात करें तो निफ्टी बैंक एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस के नीचे क्लोज हुआ है और अगर आप देखोगे यहाँ पे सो ये भी कहीं ना कहीं सपोर्ट के पास ही जाके रुक सकता है। तो सपोर्ट की बात करें वो अराउंड 43,500 एक राउंड नंबर पकड़े तो, तो यहाँ भी एक pull back and then 43,500 touch करते हुए देख सकते हैं। तो फिलहाल मार्केट बेरिश है, यहाँ पे भी जब तक 43,500 पे पहुंचेगा bank nifty, निफ्टी भी उसके ट्रेंड लाइन तक पहुंचेगा और वहां से एक बाइंग एक्टिवेट हो सकती है। अनदर थिंग यहाँ पे आपको बता दूं कि जो भी लाइव स्ट्रीम पे गिव अवेज होते हैं, प्रीमियम चैनल हो गया, कोर्सेज हो गया और कैश प्राइज हो गया, उसमें पार्टिसिपेट करना है। डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है, अकाउंट ओपन करके आपको उसमें ट्रेड करना है ताकि आप गिव अवे में पार्टिसिपेट कर सको। सेकेंड चीज़, paradise मास्टर बंडल पे आज ऑफर है एक्सपायरी की वजह से। कूपन कोड यूज़ करना है आपको बंडल 500, तो बेसिकली 18,000 का कोर्स है, 12,500 इसका डिस्काउंट प्लस 500 कूपन कोड से आपको 11,999 पे ये पड़ेगा। इसमें क्या क्या आएगा, बेसिक्स ऑफ स्टॉक मार्केट जो कोर्स है हमारा वो आ जाएगा, मार्केट साइकोलॉजी सेटअप आ जाएगा, अल्टीमेट ऑप्शन ट्रेडिंग कोर्स जो है उसमें पूरा जीरो टू हंड्रेड ऑप्शंस के बारे में सिखाया गया है, इसमें साइकोलॉजी सेटअप सिखाया गया है, इसमें सारे बेसिक्स कवर किए गए, IBZ 3.0 है और लाइफ टाइम प्रीमियम चैनल आपको मिलेगा जहाँ पे क्रिप्टो फॉरेक्स के एनालिसिस, चार्ट्स, ब्रेकआउट्स वाले जो कॉइन्स है और पेयर्स है वो पोस्ट किए जाते हैं। सो ये सिर्फ लिमिटेड टाइम के लिए वैलिड है और बाद में ये कोड भी एक्सपायर हो जाएगा। Thank you so much for watching, see you tomorrow.